मेरे चैनल पे आने वाली सारी नई रेसिपी एकदम परफेक्ट मेथड के साथ सीखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाली सारी नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए।
हेलो व्यूअर्स, मेरी चैनल हेरिनास Cooking Lab में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएँगे।
sooji से ही दो अलग तरीके की पानी पूरी बनाएँगे। एक बनाएँगे एकदम खस्ता वाली पानी पूरी जो आप चाट पूरी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और दूसरी जो पानी पूरी बनाने वाले हैं sooji से वो एकदम क्रिस्पी वाली बनेगी। हमारे अहमदाबाद में पुरानी सिटी में एक जफेरीवाड़ करके पोड़ में रुक्मणी की पानी पूरी मिलती है। बहुत सालों से वो फेमस है और मुझे वो पर्सनली बहुत ही पसंद है। इस पानी पूरी को नायलॉन पानी पूरी भी बोलते हैं। इसकी रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। क्रिस्पी और फूली हुई पूरी बनाने के लिए कौन सी बातों का ध्यान रखना है, जैसे कि sooji कैसे इस्तेमाल करनी है, आटे को कितनी देर रेस्ट देना है, आटा कितना ढीला बांधना है, कैसे पूरी को बेलना है, कितनी देर पूरी को बेल के रखना है, तेल का टेम्परेचर कैसा रखना है, ऐसी बहुत सारी छोटी-छोटी बातों के साथ आज की हम ये पूरी की परफेक्ट रेसिपी शुरू करेंगे। और हाँ, इतना ही नहीं, पानी पूरी का बिल्कुल बाहर जैसा मसाला, चने वाला जैन मावा, मीठी चटनी और साथ में तीखा पुदीने का पानी ठेले वाले जैसा बिल्कुल कैसे बनाना है उसकी भी रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी। तो चलिए आज की एकदम परफेक्ट पानी पूरी की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। पहले हम sooji जो खस्ता वाली बनाने वाले हैं उसका आटा तैयार करेंगे, जिसके लिए कोई भी एक कटोरी का नाप ले लीजिए और उस कटोरी को भर के sooji लेनी है। sooji बारीक वाली नहीं लेनी है। हमेशा पानी पूरी की पूरी के लिए आप sooji मोटी वाली ही लीजिए। और जिस कटोरी से नाप के आपने sooji ली है ना, उसी कटोरी से नाप के आपको एक चौथाई कटोरी तेल लेना है। मैंने यहाँ पे 200 ग्राम sooji के सामने 40 एम एल तेल का इस्तेमाल किया है। तेल भी आपको गर्म करके नहीं लेना है, नॉर्मल तेल ही इस्तेमाल कीजिए। और मैंने यहाँ पे मूंगफली का तेल ही इस्तेमाल किया है। अब इसे एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब एक तिहाई कटोरी पानी लेके आटा गूँथ लेंगे। पानी भी यहाँ रूम टेम्परेचर वाला ही लेना है। हाँ, अगर ठंडी है तो आप थोड़ा सा हल्का गर्म पानी ले सकते हैं ताकि तेल sooji में जम नहीं जाए। देखिए, इस तरीके का ढीला आटा तैयार हो जाए। अब इसे हम एक कपड़े से ढक के 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट देंगे। अब इसी में हम जो क्रिस्पी वाली पानी पूरी बनाने वाले हैं उसका आटा भी तैयार करेंगे। उसके लिए भी मोटी वाली ही sooji लेनी है। इसके लिए भी मैंने एक कटोरी यानी कि 200 ग्राम जितनी sooji इस्तेमाल की है और इसमें 2 पिंच जितना खाने वाला सोडा डाल देंगे।
इसे भी एक तिहाई पानी से आटा गूँथ के तैयार करेंगे मिक्स करके। सूजी के दोनों आटे बांधने में खास ध्यान रखिए कि पानी बहुत ज़्यादा नहीं गिरना चाहिए। अगर ढीला बना आपका पूरी का आटा तो पूरी है वो बाद में सौगी हो जाएगी। देखिए, इस आटे को भी इस तरीके से तैयार कर लेने के बाद दोनों आटों को परात में रखेंगे और इसे एक गीले कपड़े से ढक के कम से कम इसे 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट देना है। 20 मिनट के बाद हम आटे को चेक करेंगे और जो खस्ता वाली पूरी बनाने वाले हैं ना, पहले उस आटे को इस तरीके से मसलेंगे और हलवाई वाली ट्रिक इस्तेमाल करेंगे, यानी कि जो बाहर पूरी मिलती है उसको इस तरीके से पटक के और मसल के उसे एकदम सॉफ्ट बनाते हैं। अभी आप आटे की कंसिस्टेंसी देख रहे होंगे कि आटा बिल्कुल भी बाइंडिंग में नहीं आ रहा है। इसे कम से कम सात से आठ मिनट के लिए इसी तरीके से पटक के मसलना है, जब तक कि एकदम सॉफ्ट होके इसमें बाइंडिंग नहीं आने लगे। सात से आठ मिनट सूजी को एकदम मसलने के बाद देखिए आटा एकदम सॉफ्ट हो गया है, जैसे कि रोटी का आटा हो, और इस तरीके से बाइंडिंग में आ गया है। इस तरीके से उंगली से दबाने से ये वापस से ऊपर आ जाएगा। अब इसमें छोटी-छोटी लोए तैयार कर लेंगे और उसको एक कपड़े से ढक के रख देंगे। यहाँ पे ख़ास ध्यान रखिए कि आप जो आटे के लोए बना रहे हैं, आपको लोए बनाते टाइम ही लग जाएगा कि आपको आटा कितना सख्त रखना है। अगर आटा थोड़ा सा भी ढीला होगा ना तो आपकी पूरी बनने के बाद लूज़ हो जाएगी। अब दूसरी वाली पूरी का आटा भी अच्छे से मसल के सॉफ्ट बना लेंगे और इस पूरी के भी छोटे-छोटे लोए तैयार कर लेंगे। पूरी बेलते वक्त दोनों तरह के पूरी के लोए को एक गीले कपड़े से ढक के रखना है। अब जो हमने ओवल शेप की पूरी के लोए बनाए थे उसको इस तरीके से बेल लेंगे। एक तरफ तेल को गरम रख देना है और दूसरी तरफ पूरी बेलते वक्त खास ध्यान रहे कि पूरी बहुत ज़्यादा मोटी या पतली नहीं होनी चाहिए। जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ उस तरह की पूरी तैयार करेंगे। खस्ता वाली पूरी को इस तरीके से थोड़ा सा मोटा रखेंगे। अब तेल इतना गर्म हो जाए उसके बाद पूरी को डालना है और पूरी को इस तरीके से डालते हुए कंटिन्यू झारे से टैप करना है ताकि पूरी अच्छे से फूल जाए। अगर तेल बहुत ज़्यादा गर्म हुआ तो तब तो पूरी फूल जाएगी, पर बाद में आपकी पूरी सौगी रहेगी। और अगर ठंडा तेल हुआ तो आपकी पूरी गुब्बारे के जैसे फूलेगी नहीं। इस तरीके से मीडियम आंच पे कंटिन्यू हिलाते हुए पूरी को फ्राई करेंगे और गोल्डन ब्राउन होने पे इसे निकाल लेंगे। अब सूजी के दूसरे डो वाली पूरी बनाने वाले हैं जो क्रिस्पी है, उसको थोड़ा पतला बेलेंगे।
इस पूरी को एकदम पतला बेलना है और पतला बेलने के बाद भी ये पूरी गुब्बारे के जैसे फूलेगी। इसे भी मीडियम गरम तेल में इस तरीके से फ्राई करेंगे। इसके लिए भी आपको तेल कम रखना है और इस तरीके से एक एक पूरी डालते जाना है मीडियम फ्लेम पे और झारे से पूरी को टैप करते जाना है। खास ध्यान रखिएगा कि अगर झारे से आपने पूरी को टैप नहीं किया तो आपकी पूरी चाहिए वैसी फूलेगी नहीं। मीडियम फ्लेम पे लाइट गोल्डन कलर की हो जाए पूरी दोनों तरफ से, उसके बाद इसे निकाल लेंगे। तो लीजिए, दोनों तरह की पूरी हमारी तैयार है। दोनों पूरी आप पानी पूरी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं और चाट पूरी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आवाज़ से ही आपको पता चल रहा होगा ना कि कितनी क्रिस्पी बनी है पूरी। इस पानी पूरी की पूरी को आप 20 से 25 दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। पानी पूरी टेस्टी तो तभी बनती है जब उसका मसाला टेस्टी हो। तो चलिए उसका मसाला बनाते हैं, जिसके लिए एक बड़ा चम्मच जीरा लिया है, एक बड़ा तेज का टुकड़ा, थोड़े से लौंग, थोड़ी सी काली मिर्च, एक बड़ा चम्मच धनिया के बीज ले लेंगे, थोड़ा सा aamchur पाउडर और थोड़ा सा जो काला नमक आता है वो लेना है। इस सबको ज़्यादा नहीं, सिर्फ धीमी आंच पे दो मिनट के लिए भूनना है। भुनने के बाद इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और फिर इसे मिक्सी में पीस लेंगे। तो लीजिए, पानी पूरी को टेस्टी बनाने वाला हमारा एकदम बाहर जैसा मसाला तैयार है। इस मसाले को आप कम से कम दो से तीन महीने के लिए भी बिना फ्रिज के एक एयर कंटेनर जार में स्टोर करके रख सकते हैं। अब पानी पूरी का मीठा पानी बनाने के लिए चटनी बनाते हैं, जिसके लिए एक गिलास पानी लिया है, जिसमें 200 ग्राम खजूर और 600 ग्राम गुड़ डालना है। खजूर मैंने सीडलेस लिए हैं। अगर आप खजूर सीड वाले ले रहे हैं तो पकने के बाद उसे निकाल दीजिए। एक बड़ा चम्मच भुना हुआ जीरा और एक छोटा चम्मच काला नमक लिया है। तीन बड़े चम्मच aamchur पाउडर लेना है। एक छोटा चम्मच dry ginger powder यानी कि सॉल्ट का पाउडर और थोड़ा सा नमक डाल देंगे। अब इसे हिला के कम से कम तीन सीटी आने तक पका लेंगे। तीन सीटी आने के बाद कुकर को ठंडा करना है। कुकर को ठंडा करके इसे खोल के इसमें जो हैंड ब्लेंडर है वो घुमा लेंगे। आप चाहे तो इसे मिक्सी में भी पीस सकते हैं। अब इसे एक बड़े होल वाली इस तरीके की छलनी आती है, उसे छान लेंगे। तो लीजिए, हमारा पानी पूरी का मीठा पानी बनाने के लिए चटनी तैयार है। मैंने चटनी की क्वांटिटी आज मेरे दूसरे पर्पज़ के हिसाब से थोड़ी ज़्यादा बनाई है। अगर आप कम बनाना चाहते हैं तो जो मेज़रमेंट दिए हैं उससे आधे ले लीजिए। इस चटनी को आप फ्रीज़ में एक महीने के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। अब पानी पूरी का तीखा पानी बनाने के लिए लिया है यहाँ पे 100 ग्राम धनिया हरा। जितना आप हरा धनिया ले रहे हैं ना, उससे आधा आपको पुदीना लेना है, तो ही आपका पानी टेस्टी बनेगा।
दो से तीन हरी मिर्च डाल देंगे। आप अगर पानी तीखा कम पसंद करते हैं तो कम डालिए। एक बड़ा चम्मच पानी पूरी का मसाला और थोड़ा सा गुड़ डालेंगे। गुड़ ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो स्किप भी कर सकते हैं। काला नमक एक बड़ा चम्मच डाल देंगे और नॉर्मल नमक थोड़ा सा आधा चम्मच इतना डालेंगे। दो बड़े चम्मच नींबू का रस डाल देंगे। चटनी का कलर एकदम ग्रीन रहे, इसके लिए पानी की जगह पे आइस क्यूब का इस्तेमाल करेंगे। अब इसको ढक के पीस लेंगे। देखिए, इस तरीके का एकदम बारीक पीसना है। अब पानी पूरी का पानी बनाने के लिए जो हमने चटनी तैयार की है ना, वो एक छलनी में लेंगे और दो से तीन बड़े चम्मच चटनी लेके इसमें डेढ़ से दो बड़े ग्लास भर के पानी डालेंगे। जो ठेले वाले पानी पूरी का पानी आता है, वो भी इस तरीके से छान के बनाया जाता है, जिससे पानी पूरी का पानी पतला भी रहता है और इसमें एकदम माइल्ड फ्लेवर आता है। आप इसे अपने हिसाब से पतला या गाढ़ा रख सकते हैं। थोड़े से आइस क्यूब डालेंगे और थोड़ी सी बूंदी डालेंगे बेसन वाली। इस वक्त आपको पानी को टेस्ट करके आपके टेस्ट अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देना है। तो लीजिए, हमारा पानी पूरी का दोनों तरह का पानी और मसाला तैयार है। अब इसका मावा तैयार कर लेते हैं। जैन मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल बॉईल किए हुए चने लिए हैं, जिसके लिए आपको चने को पूरी रात भिगोने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ चने को दो पिंच baking soda डाल के तीन सीटी लगा के दो से तीन घंटे के लिए भिगो के रखिए और फिर वो baking soda वाला पानी निकाल दीजिए और फ्रेश पानी डाल के छः सीटी आने तक पका लीजिए। और 500 ग्राम मैंने बॉईल किए हुए कच्चे केले लिए हैं। इसको पहले इस तरीके से थोड़ा सा मसल लेंगे। कच्चे केले को इस तरीके से मसलने के बाद चने में मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद एक बार वापस से इसे हल्के हाथों से मसलेंगे। अब इसमें हमने जो ग्रीन पानी छाना था ना, उसके ऊपर जो छलनी में चटनी रह गई थी वो डालनी है। थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार लीजिए। एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। सूखा धनिया पाउडर डालने से मसाला बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। और एक बड़ा चम्मच हमारा पानी पूरी का मसाला जो तैयार किया था वो डाल देंगे। बस अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। पानी पूरी की सारी तैयारी हो गई है। चलिए तो अब इसे सर्व करते हैं। एक खस्ता वाली जो हमने गोलगप्पा पानी पूरी बनाई है, उसे आप पानी पूरी के तौर पे भी खा सकते हैं और ये चटनी पूरी के तौर पे भी खस्ता होने की वजह से बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इसी चने वाले मसाले के साथ थोड़ा सा दही, मीठी चटनी और सेव और दाड़म डाल के आप चटनी पूरी भी बना के खा सकते हैं। और अगर आप भी मेरी तरह खस्ता नहीं बल्कि क्रिस्पी पानी पूरी खाना पसंद करते हैं तो सच पानी आपको ये नायलॉन पानी पूरी बहुत ही पसंद आएगी। और ये इतनी पतली बनती है कि छोटे बच्चे भी खा लें, उनको भी मुंह में बिल्कुल नहीं लगती। अगर एक बार आपने ये नायलॉन पानी पूरी बना ली ना तो आप इसके फ़ैन हो जाएंगे। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
आज की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे यूट्यूब में कमेंट बॉक्स में आपके ओपिनियन और इस रेसिपी से जुड़े हुए कोई भी सवाल हो वो बताइए और पूछिए। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और आगे शेयर कीजिए।